दोस्तों, आप लोगों में से एक छात्र हैं अजय कुमार जी, इन्होंने कमेंट सेक्शन में कुछ बातें लिखी थी और मुझे ये जो कमेंट इनका लगा ये एक्चुअल में कुछ इनकी जेन्युइन प्रॉब्लम लग रही है, क्योंकि वास्तव में अगर कोई कैंडिडेट पढ़ने वाला है और उसने लगातार तीन चार साल या फिर एक दो साल तक लगातार मेहनत किया है और उसको उम्मीद थी कि उसके पेट में अच्छे MARKS आएंगे और किसी कारणवश अगर उनके एग्ज़ाम में, पेट के एग्ज़ाम में काम कम MARKS आए हैं तो उन्हें थोड़ी सी प्रॉब्लम महसूस हो रही है और उन्होंने अपनी ये प्रॉब्लम कमेंट सेक्शन में लिखा हुआ है। आप इसको पढ़ सकते हैं। यहाँ पे इन्होंने लिखा हुआ है, मेरे तो छियासठ दशमलव सात पाँच MARKS हैं और अट्ठासी दशमलव सात चार परसेंटाइल है, लेकिन मैं तो आत्मग्लानि से मरा जा रहा हूँ कि मेरे MARKS कैसे इतने कम आए। पूरा नवंबर बीत गया आत्मग्लानि करते करते, पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है, क्या करें सर। तो दोस्तों, आप लोगों में से काफ़ी छात्रों की ये प्रॉब्लम है जिन्होंने सोचा था कि सत्तर प्लस MARKS मेरे आएंगे या फिर सेवेंटी फाइव प्लस मेरे MARKS आएंगे, और उन बच्चों के अगर सिक्सटी फाइव, सिक्सटी MARKS आए हैं तो वो लोग वास्तव में डाउट में हैं कि क्या वो उनकी पढ़ाई का जो स्तर है, लेवल है, क्या वो लेखपाल के एग्ज़ाम में सिलेक्शन लायक है कि नहीं। तो इस विषय पे हम चर्चा करेंगे, आप लोग वीडियो को लास्ट तक देख लीजिएगा। और अभी क्या करना है आपको, आत्मग्लानि के बाद में आप कैसे अपने आप को मोटिवेट करके पढ़ाई कर सकते हैं, इसके बारे में भी बात करेंगे, तो आप लोग बने रहिए। अजय जी ने यहाँ पे मेंशन किया है कि पूरा नवंबर बीत गया आत्मग्लानि करते करते, पढ़ाई में मन बिल्कुल भी नहीं लग रहा है। देखिए अजय कुमार जी, आत्मग्लानि करना बहुत अच्छी बात है। अगर आप कुछ ऐसा अनुचित कार्य कर देते हैं या फिर अपना बेस्ट नहीं देते हैं तो बाद में आपको पछतावा होता है कि काश हमने उस समय पे पढ़ाई कर लिया होता तो आज शायद रिजल्ट कुछ और होता। ये बहुत अच्छी बात है कि आप सोच रहे हैं, लेकिन इस सोच के साथ में आपको आगे बढ़ना चाहिए और जो आपने पास्ट में गलतियां की हैं इसको सुधारना चाहिए। अगर हम कॉमन सेंस की बात करेंगे तो कॉमनली यही बात होती है। लेकिन देखिए, आपने यहाँ पे लिख रखा है कि हमने पूरा नवंबर सोचते सोचते बिता दिया। आप यानी कि इस पे डीप पे जा रहे हैं, आप अपने ऊपर डाउट कर रहे हैं कि यार मतलब आपको वास्तव में डाउट हो रहा है कि मैं एलिजिबल नहीं हूँ लेखपाल पद के लिए। ये चीज़ गलत है। मैंने एक वीडियो में बात किया था, अभी जस्ट शायद आज ही या कल में ये वीडियो मैंने डाला है, उसमें मैंने बोला है कि अगर हम एक लाइन ड्रॉ करें, एक लाइन ग्राफ, लाइन ग्राफ बनाते हैं, तो इस लाइन ग्राफ पे जो बच्चा अस्सी नंबर लाया है और जो नंबर पचपन लाया है, ये दोनों इक्वल हैं। अगर ये दोनों एलिजिबल होते हैं लेखपाल के पद के लिए, ये लेखपाल का पद है, और अगर ये दोनों एलिजिबल होते हैं कि इस एग्ज़ाम में बैठें, तो यहाँ पे इन दोनों में दोस्तों कोई अंतर नहीं है। इन दोनों में कोई अंतर नहीं है। मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि इसके बीच में जो दो महीने का गैप मिलने वाला है, तीन महीने का गैप जो मिल रहा है, डिले होने की वजह से जो तीन चार महीने का गैप मिल रहा है, इसके बाद में ये पचपन वाला, पचपन नंबर वाला भी इस पद के लिए एलिजिबल हो जाएगा अगर वो हार्ड वर्क कर रहा है, मेहनत से स्टडी कर रहा है। और ये अस्सी नंबर वाला तो ऑलरेडी एलिजिबल है ही, लेकिन इनके अंदर भी एक चीज़ की कमी आ जाती है, वो है ओवर कॉन्फिडेंस। जस्ट इसके पहले मैंने ये वीडियो बना दिया है, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप वो वीडियो देख लीजिए कि इन बच्चों के अंदर एक कमी आ जाती है ओवर कॉन्फिडेंस, और इन बच्चों के अंदर कमी आ रही है कि हमने इतना मेहनत किया, इतना अपना बेस्ट दिया, क्या ये जो अस्सी वाले हैं ये और अच्छे से पढ़ाई करते हैं या पंद्रह घंटे पढ़ाई करते हैं कि जो मैं नहीं कर रहा हूँ और आज मैं इसके लिए एलिजिबल नहीं हूँ, मेरे कम MARKS आए हैं UP PET के एंट्रेंस एग्जाम में। देखिए, आत्मग्लानि से दो चीज़ें होंगी। अगर आप ज़्यादा आत्मग्लानि करेंगे तो आपका कॉन्फिडेंस कम हो जाएगा। जैसा कि मैंने बताया कि आपका कॉन्फिडेंस इस स्तर पर कम हो जाएगा कि आपको हमेशा ये डाउट हो जाएगा अपने ऊपर कि मैं शायद एलिजिबल नहीं हूँ, इतना पढ़ाई करने के बाद में भी जब इतने MARKS आ रहे हैं तो शायद मैं लेखपाल के लिए एलिजिबल नहीं हूँ, जो कि बहुत ही घातक साबित हो जाएगा। ये आपकी पढ़ाई को कंप्लीट तरह से प्रभावित करेगा, कहीं ना कहीं ये आपको डिमोटिवेट करके रख देगा। और जबकि आप एलिजिबल थे, आपके दोस्त 66.75 MARKS आ रहे हैं, ये कम नंबर नहीं है। अगर सोचिए कि आपके जीएस में दो चार नंबर और सही होते, करंट अफेयर आपका अपडेट होता, तो आज आपके बहत्तर नंबर से कम नहीं होते। आप ये मान के चलिए कि आपका 75 MARKS आया है, 66 वाले क्या आपको नहीं लगता कि आपका 75 MARKS आ सकता है? आराम से आ सकता है। आपकी गलती कहाँ पर हुई है? मैथ्स में मानता हूँ कि एक दो गलती हो गई होगी, बाकी गलतियाँ जीएस में ही तो हुई है दो चार नंबर की। तो अगर आप अपने आप को अपडेट कर लेते हैं लेखपाल के एग्जाम के लिए, तो क्या आप प्रभावी रूप से उसके हक हकदार नहीं होंगे, दावेदार नहीं होंगे? दोस्तों, आपको भी पता है कि क्या साठ, क्या पैंसठ, क्या पचहत्तर, क्या सत्तर, मेन चीज़ है आपका लेखपाल का एग्ज़ाम और उसकी एक सीट। आपकी जो निगाह है वो अर्जुन की तरह होनी चाहिए, एक सीट पे होनी चाहिए। आपकी निगाह यहाँ वहाँ डाइवर्ट नहीं होनी चाहिए कि आपने कितने MARKS पाए हैं, आपका क्या बीत चुका है, आपका जो आने वाला कल है, फ्यूचर है, जो आप कर सकते हो अभी के टाइम में वो देखिए। जो पास्ट है वो बीत चुका है, जो आने वाला समय है उसमें आप कुछ करके अपने आप को बदल सकते हैं, मेहनत करके रंग ला सकते हैं, सिलेक्शन ले सकते हैं। आप इस पर ध्यान दीजिए, ठीक है। तो वीडियो को बहुत लंबा नहीं करेंगे, बस इतना कहूँगा कि इतना ज़्यादा आत्मग्लानि मत कीजिए कि आपका कॉन्फिडेंस डाउन हो जाए, ठीक है। कॉन्फिडेंस डाउन होगा तो आपका ग्राफ स्टडी का वो गिरने लगेगा, आसपास का इन्वायरमेंट भी आपका साथ नहीं देगा। उम्मीद करता हूँ कि आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। मेहनत कीजिए, आप लोगों के साथ शुभाशीष है। मेहनत कीजिए, सिलेक्शन लीजिए, परिवार में खुशियाँ बांटिए। इसी के साथ मैं बातों को विराम दूंगा। जय हिंद।